नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Dr Nagender Yadav है। तोते को खाने में क्या देना चाहिए और क्या नहीं देना चाहिए? जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ जाकर के सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप अपने पेट्स जैसे पक्षी, कबूतर या कछुओं के उपचार की वीडियो दवाई के नाम के साथ यदि आप देखना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या कमेंट सेक्शन में दिए गए लिंक पर जाकर क्लिक कीजिए और चैनल की मेंबरशिप ज्वाइन कीजिए। आज का जो मेरा वीडियो का टॉपिक है, केवल उन्हीं चीज़ को कवर करने की कोशिश करूँगा कि हम खाने में क्या दे सकते हैं और क्या नहीं दे सकते हैं। ये ज़्यादा ब्रीफ में नहीं जाऊंगा, केवल उन प्रोडक्ट्स को उनके नाम के साथ में उनको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा, ताकि यदि कोई ऐसी गलती आप कर रहे हो, वो उसको खाने में आप दे रहे हो, तो आप अपनी गलती सुधार करके उस तोते की जान आप बचा सकते हैं या उसको बीमार होने से आप बचा सकते हैं। सबसे पहले तो जो हम नहीं देना चाहिए, क्योंकि हमें ये ज़रूर पता होना चाहिए कि खाने में क्या नहीं देना चाहिए। सबसे पहले तो आपको पता है कि पैराकीट्स को या बर्ड्स को मिल्क से रिलेटेड प्रोडक्ट्स जो है अपने बर्ड्स को कभी भी नहीं देना चाहिए। अल्कोहल यानी शराब बर्ड्स को कभी भी ना दें। कैफीन जो होता है, जैसे चाय कॉफ़ी वगैरह जो होती है, ये भी बर्ड्स के लिए नुकसानदायक होती है। इसको देने से जो है बर्ड्स की डेथ हो सकती है, इसलिए अपने बर्ड्स को कभी भी पीने के पानी में कॉफ़ी या चॉकलेट बिल्कुल भी ना दें। ओनियन यानी प्याज जो है बर्ड्स को नहीं खाने को देनी चाहिए, इसको देने से बर्ड्स को काफ़ी नुकसान होता है। गार्लिक, लहसुन भी जो है बर्ड्स को खाने में नहीं देना चाहिए, ये भी बर्ड्स को नुकसान करता है। मीट प्रोडक्ट्स यानी आप अपने बर्ड्स को कभी भी खाने के लिए चिकन ना दें, क्योंकि चिकन जो है बर्ड्स को नुकसान करता है, पैराकीट्स में भी और दूसरे बर्ड्स को भी यदि आप चिकन खाने को दे रहे हैं तो वो उनके नुकसान करता है। दूसरा, बर्ड्स में कभी भी गलती से भी मशरूम्स खाने को ना दें। मशरूम्स जो होती हैं बर्ड्स के लिए काफ़ी, आप ये कह सकते हो कि उनमें वॉमिटिंग क्रिएट कर देती है जैसे आप दोगे उसको खाने के लिए, इसलिए ये जो चीज़ें हैं आप अपने बर्ड्स के खाने में बिल्कुल भी ना दें। अब खाने में क्या देना चाहिए वो सबसे इम्पॉर्टेंट है। अभी तक तो ये चीज़ थी कि ये चीज़ें ना दें, तो जो लिस्ट मैंने आपको बताई है आप इसको नोटिस करके रख लीजिए और अपने बर्ड्स की डाइट में इन चीज़ों का बिल्कुल भी आप ऐड ना करें। सबसे ज़्यादा है वेजिटेबल्स। वेजिटेबल्स में आपने देखा होगा हम क्या-क्या दे सकते हैं पैराकीट्स को। लेट्यूस आपने देखा होगा, लेट्यूस जो आती है मार्केट में इजीली अवेलेबल है, लंबे लंबे चौड़े पत्ते वाली आती है। आप बर्ड्स को जो है कॉलीफ्लावर दे सकते हैं, कैबेज दे सकते हैं, नहीं पत्ता गोभी दे सकते हैं, फूल गोभी दे सकते हैं, ब्रोकली आप दे सकते हैं बर्ड्स को। आपको पता है कि ये बहुत ही अच्छा न्यूट्रिशन का सोर्स होता है, बर्ड्स इसको काफ़ी पसंद भी करते हैं। बर्ड्स को आप मक्का दे सकते हैं, मटर दे सकते हैं, साबुत मटर दे सकते हैं बिना छीले हुए। बर्ड्स इसको काफ़ी खाना पसंद कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा प्रोटीन का सोर्स होते हैं।
तो ये चीज़ें हैं वेजिटेबल्स में आप अपने बर्ड्स को डाइट में आप दे सकते हैं। फ्रूट्स में बर्ड्स को आप क्या क्या दे सकते हैं? एप्पल दे सकते हैं, लेकिन एप्पल को देने का तरीका यह है कि उसका छिलका उतार करके दीजिए, उसके सीड्स को निकाल करके दीजिए। आप उसको बनाना आप दे सकते हैं, पपैया आप दे सकते हैं, ग्रेप्स आप दे सकते हैं, अंगूर, मैंगो। हालांकि मैंगो कहने को तो मीठा होता है, लेकिन बर्ड्स में ऐसा कोई नुकसान नहीं करता, इसलिए अपने बर्ड्स को खाने में आम दे सकते हैं। कोकोनट, बर्ड्स के लिए जो कोकोनट होता है बहुत ही अच्छा होता है। उसका एक रीज़न से होता है, एक तो आप कोशिश कीजिए जब भी अपने बर्ड्स को नारियल देना है तो उसको छिलके समेत दीजिए, ताकि बर्ड्स अपने आप से उसको थोड़ा सा मेहनत करके उसमें से कोकोनट खुद से निकालने की कोशिश करे। उससे क्या होगा, एक तो बर्ड्स की बीक की एक्सरसाइज होगी। बर्ड्स की जो एक बीक की मेन प्रॉब्लम होती है कि बर्ड्स की जो चोंच बढ़ जाती है एक्सरसाइज ना होने की वजह से। यदि आप कच्चा नारियल एज सच खोपरे के साथ आप उसको छिलके के साथ देते हो तो बर्ड्स उसमें से निकालता है, तो बर्ड्स की बीक की एक्सरसाइज होती है। और ये जो नारियल होता है अपने आप में बहुत पौष्टिक होता है बर्ड्स के लिए, और इसको देने से आप देखेंगे कि बर्ड्स की स्किन में आपको शाइनिंग नज़र आएगी और बर्ड्स पहले से ज़्यादा एक्टिव नज़र आए। नट्स में क्या-क्या आप दे सकते हैं? आप बर्ड्स को जो है बादाम आप दे सकते हैं। बादाम को हमेशा देना हो तो पानी में भिगो करके दीजिए, उसका छिलका उतार कर दीजिए। आप किशमिश आप बर्ड्स को दे सकते हैं, मुनक्का आप बर्ड्स को दे सकते हैं, काजू आप अपने बर्ड्स को दे सकते हैं। लेकिन जो नट्स को देने का तरीका है, जब भी अपने बर्ड्स को देते हैं, नट्स वगैरह देते हैं, इनको स्मॉल क्वांटिटी में दीजिए, यानी फाइव टू टेन परसेंट केवल डाइट का हिस्सा रखिए, क्योंकि इनको हम ज़्यादा एक्सेस में नहीं दे सकते हैं। एक तो ये काफ़ी गर्म होते हैं, दूसरा फैट का सोर्स होते हैं, मतलब इनमें फ़ैट की परसेंटेज अधिक होती है, इसलिए इनको दीजिए, लेकिन कम क्वांटिटी में दीजिए। बर्ड्स इनको कम क्वांटिटी में देंगे तो बर्ड्स की सेहत को कहीं ना कहीं ये फ़ायदा पहुंचाएंगे। बर्ड्स को जो है मोटे अनाज भी बहुत पसंद होते हैं। मोटे अनाज में क्या कर सकते हो आप, गेहूं को अंकुरित करके दे सकते हैं, आप जो मूंग की दाल होती है उसको अंकुरित करके दीजिए, चने को अंकुरित करके दीजिए। तो ये जो स्प्राउटेड फूड्स जब आप अपने पैराकीट्स को देंगे तो ऑटोमेटिक आपके बर्ड्स इसको एंजॉय करेंगे। अब बर्ड्स का एक हेल्दी न्यूट्रिशन हो सकता है। तो आज इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको बताया कि बर्ड्स को खाने में क्या दे सकते हैं, क्या नहीं दे सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।